नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Purity of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, नवरात्रि का सातवां दिन माँ भगवती दुर्गा के सातवें स्वरूप Maa Kalratri की पूजा का आराधना का दिन होता है और Maa Kalratri की आराधना से अज्ञात भय से मुक्ति मिलती है, आकस्मिक दुर्घटनाओं से मुक्ति मिलती है, संकटों से मुक्ति मिलती है, रोगों से मुक्ति मिलती है, ऋण से मुक्ति मिलती है। शत्रुओं से आप परेशान हैं, शत्रुओं से घिरे हुए हैं तो आपको Maa Kalratri की आराधना करनी चाहिए। माँ कालरात्रि शत्रुओं पर विजय का आशीर्वाद देती हैं। जब आप Maa Kalratri की पूजा करते हैं, ग्रह दोषों से मुक्ति मिलती है। किसी भी प्रकार का जन्म कुंडली में अगर आपके ग्रह दोष है, Maa Kalratri की आप आराधना कीजिए, आपको समस्त प्रकार के ग्रह दोषों से मुक्ति मिल जाती है। शनि जनित पीड़ा से अगर आप परेशान हैं, शनि की साढ़े साती से, शनि की ढैया से आप परेशान हैं या शनि किसी भी प्रकार से आपकी जन्म कुंडली में अशुभ फल दे रहे हैं, आपको Maa Kalratri की पूजा नवरात्रि के सातवें दिन विधि विधान से करना चाहिए, इनके मंत्रों का जाप करना चाहिए, आपको समस्त प्रकार के शनि दोषों से मुक्ति मिल जाती है। मतलब अगर हम Maa Kalratri की आराधना करते हैं नवरात्रि के सातवें दिन, तो हमारे जीवन में आने वाला हर संकट, हर बाधा, हर परेशानी दूर हो जाती है। Maa Kalratri अपने भक्तों को अभय होने का वरदान देती है और Maa Kalratri की पूजा करने वाले भक्तों की कभी अकाल मृत्यु नहीं होती। समस्त प्रकार की दुर्घटनाओं से Maa Kalratri उनकी रक्षा करती हैं। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि Maa Kalratri की पूजा हमें कैसे करनी चाहिए, Maa Kalratri को क्या भोग अर्पित करें, कौन सा रंग माँ को बहुत प्रिय है, कौन सा पुष्प माँ को बहुत प्रिय है, Maa Kalratri की पूजा विधि क्या है, मंत्र क्या है और आज हम कौन सा विशेष उपाय करें, कौन सी वस्तु माँ को विशेष रूप से अर्पित करें जिससे कि Maa Kalratri की कृपा हमें बहुत ही शीघ्र मिल जाए और हमारी जो भी परेशानियां हैं बहुत ही शीघ्र दूर हो, हमारे मन में कोई भी कामना है वो Maa Kalratri बहुत ही शीघ्र पूर्ण करें। तो ये सभी बातें आज मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। बात करें नवरात्रि में Maa Kalratri के सातवें Maa Kalratri के स्वरूप की, जिसका हमें ध्यान करना चाहिए जब हम पूजा करते हैं। तो दोस्तों, Maa Kalratri का जो स्वरूप है बहुत भयंकर माना जाता है। इनका रंग काला है और ये तीन नेत्रधारी हैं। Maa Kalratri के गले में विद्युत की अद्भुत माला है और इनके हाथों में खड़ग है, कांटा है। इनका वाहन गर्दभ यानी कि गधा है। दोस्तों, Maa Kalratri हमेशा अपने भक्तों का कल्याण करती है, इसलिए इनका एक नाम शुभंकरी भी है। हमेशा शुभता प्रदान करती हैं अपने भक्तों को और Maa Kalratri की पूजा से सात्विकता में वृद्धि होती है। Maa Kalratri व्यक्ति के सर्वोच्च चक्र सहस्त्रार को नियंत्रित करती हैं और ये चक्र व्यक्ति को अत्यंत ही सात्विक बनाता है, देवत्व तक लेकर जाता है। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि जब सहस्त्रार चक्र तक व्यक्ति पहुंच जाता है तो वो स्वयं ईश्वर के समान ही हो जाता है। इस चक्र पर गुरु का ध्यान किया जाता है और इस चक्र का कोई मंत्र नहीं होता है, विशेषकर इस चक्र पर गुरु का ही ध्यान किया जाता है। तो अब जानते हैं कि नवरात्रि के सातवें दिन Maa Kalratri की पूजा कैसे करनी चाहिए।
दोस्तों, नवरात्रि के सातवें दिन की पूजा विधि बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि हम प्रतिदिन नवरात्रि में पूजा कर रहे हैं। जैसे कि प्रातःकाल हमें जल्दी उठना है, स्नान इत्यादि करने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करना है। आज के दिन का माँ का प्रिय रंग लाल है, तो लाल वस्त्र अगर धारण करके माँ की पूजा करते हैं तो बहुत श्रेष्ठ रहेगा, या फिर आप सफेद वस्त्र धारण करके भी माँ की पूजा कर सकते हैं। कोई भी हल्का रंग धारण करके आप माँ की पूजा कर सकते हैं। आज के दिन आपको काले रंग भूल से भी धारण नहीं करने चाहिए। बाकी आप किसी भी रंग के वस्त्र धारण करके माँ की पूजा करें। माँ का प्रिय रंग लाल है, तो अगर आप ये वस्त्र धारण करते हैं तो बहुत शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो माँ की पूजा के लिए आपको सर्वप्रथम अपने घर के जो ईशान कोण में आपने जो चौकी माँ की स्थापित की है वहां पर लाल आसन बिछाकर बैठ जाइए और माँ की आराधना कीजिए। सबसे पहले आपको कलश का पूजन करना है। अगर आपने कलश स्थापित किया है तो धूप दीप नैवेद्य पुष्प अर्पित कीजिए अपने कलश पर और माँ दुर्गा का ध्यान कीजिए, उनको प्रणाम कीजिए। माँ दुर्गा के स्वरूप में ही आप माँ कालरात्रि का ध्यान कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास मूर्ति या तस्वीर माँ कालरात्रि की है तो आप चाहें तो उसको भी स्थापित कर सकते हैं। माँ कालरात्रि का ध्यान आपको हाथ में लाल पुष्प लेकर करना है और माँ कालरात्रि के ध्यान के समय आपको मंत्र बोलना है। या देवी सर्वभूतेषु माँ दया रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र के द्वारा आप माँ का ध्यान कीजिए, माँ को धूप दीप नैवेद्य अर्पित कीजिए और आपको शुद्ध घी का दीपक माँ के सामने प्रज्वलित करना है। माँ को लाल पुष्प बहुत प्रिय है तो लाल पुष्प माँ को अर्पित कीजिए। भोग क्या अर्पित करना चाहिए माँ को? दोस्तों, नारियल के लड्डू, बेसन के लड्डू, इन चीजों का भोग आप लगा सकते हैं। पांच प्रकार के फलों का भोग आप लगा सकते हैं। माँ को गुड़ का भोग जरूर लगाना चाहिए आज के दिन। आज के दिन अगर आप गुड़ का भोग माँ को लगाने के बाद उस गुड़ का प्रसाद आप अपने घर में परिवार सहित सभी लोग ग्रहण करते हैं तो उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है, रोगों से मुक्ति मिलती है। मन में किसी प्रकार का अगर आपके भय है तो उस भय से मुक्ति मिलती है। तो आज गुड़ का भोग माँ को जरूर लगाना चाहिए और उस गुड़ का प्रसाद जो आपने माँ को अर्पित किया है इसमें से कुछ हिस्सा आपको किसी ब्राह्मण को भी दान देना चाहिए। अगर आप आज गुड़ का दान किसी ब्राह्मण को करते हैं तो आपके जीवन में आने वाली समस्त प्रकार की परेशानियों से आपको मुक्ति मिलती है, दुर्घटनाओं से भी बचाव होता है और जीवन में किसी भी प्रकार, प्रकार की जो आकस्मिक दुर्घटनाएं होती हैं इससे आपको मुक्ति मिलती है। तो थोड़ा सा गुड़ जो आप माँ को अर्पित करते हैं उसमें से कुछ गुड़ आप माँ किसी पुजारी को, मंदिर के पुजारी को या फिर किसी ब्राह्मण को जरूर दान करें और कुछ गुड़ का प्रसाद आप स्वयं भी परिवार सहित ग्रहण करें, इससे अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। Maa Kalratri की विधि विधान से पूजा करने के बाद आप माँ की आरती करें और उसके बाद आपको मंत्र जाप जरूर करना चाहिए। आज कम से कम एक माला माँ कालरात्रि के मंत्र का जप आपको जरूर करना चाहिए। मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चय ओम कालरात्रि देव्यै नमः। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चय ओम कालरात्रि देव्यै नमः। इस मंत्र का कम से कम एक माला जाप आप जरूर करें। इसके बाद आपने जो भी मंत्र रोज का ले रखा है उस मंत्र का आप जप करें। सर्वप्रथम आपको Maa Kalratri की पूजा करनी चाहिए और उस, उनके इस मंत्र का जप करना चाहिए।
आज के दिन आप कौन सा विशेष उपाय करें जिससे कि आपके जीवन में अगर किसी भी प्रकार का भय है, चाहे आपको नौकरी और व्यापार में कोई परेशानी है या फिर शत्रुओं से आपको हमेशा परेशानी बनी रहती है, जीवन में सफलता आपको नहीं मिलती है, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों, आज के दिन आप माँ कालरात्रि को यदि चांदी का त्रिशूल अर्पित करते हैं, चांदी का छोटा सा छोटा सा त्रिशूल आप माँ को अर्पित करें और जब माँ को अर्पित करते हैं पूजा पाठ करने के बाद, जैसे कि मंत्र जाप कर लीजिए और माँ की आरती के बाद वो त्रिशूल आप अपने पास रख सकते हैं। जब आपके पास ये त्रिशूल रहेगा तो इससे आपको नौकरी में, व्यापार में अगर किसी भी तरह की कोई बाधा है तो उससे आपको मुक्ति मिलती है, दुर्घटनाओं से मुक्ति मिलती है, रोगों से बचाव होता है और सर्वत्र विजय होती है, मतलब शत्रुओं पर भी आपको विजय होगी, आपके कामकाज में भी आपको सफलता मिलती है। तो आप ये उपाय आज के दिन जरूर करना चाहिए आपको। आज माँ को अगर आप रात रानी का पुष्प अर्पित करते हैं या रात रानी के पुष्पों की माला अर्पित करते हैं तो माँ की कृपा सदा आपके ऊपर बनी रहती है। आपकी जो भी परेशानियां आपके कामकाज में आ रही है, आपके जीवन में अगर किसी भी प्रकार की परेशानी है, समस्त प्रकार की परेशानियां दूर हो जाती हैं माँ को अगर आप आज रात रानी का पुष्प अर्पित करते हैं तो, क्योंकि ये पुष्प माँ को बहुत प्रिय है। तो ये उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए, बहुत आसान है और माँ को प्रसन्न करने से आपकी समस्त प्रकार की जीवन में जो विघ्न है, बाधा है, उससे मुक्ति मिल जाती है, शत्रुओं से मुक्ति मिल जाती है, जीवन में रोगों से और दुर्घटनाओं से बचाव होता है, अकाल मृत्यु से आपको माँ रक्षा करती हैं आपकी। तो Maa Kalratri की पूजा आप विधि विधान से करें, सच्चे मन से करें, उनके मंत्र का जाप आज आपको जरूर करना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि Maa Kalratri की पूजा से जुड़ी हुई ये विशेष जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगेगी, आपके लिए ज़रूर उपयोगी सिद्ध होगी। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए और बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।